इस टाइप के जो भी question आपको मिलते हैं जिनमें औसत ज्ञात करना है, अधिकतर question आपके एक ही फॉर्मूले से सोल्व हो जाते हैं, बस उस चीज़ को समझ लो, जो कि आपका बेसिक है, रटने की ज़रूरत नहीं है। देखिए दोस्तों, इसको हम एपी के द्वारा सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों mathematics एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें सारी चीज़ें एक दूसरे से रिलेट रहती है। जैसे औसत यहाँ पे कैलकुलेट करना है, लेकिन काम क्या आएगी हमारी, अभी एपी काम आएगी। तो देखिए चार क्रमागत सम संख्याएँ, पहले आपको ये पता होना चाहिए कि सम संख्याएँ होती कौन सी। ऐसी संख्याएँ जो आपकी क्या हो, दो से डिविजिबल हो। और एक संख्या जैसे ए है, ये सम संख्या है, इससे अगली कौन सी सम संख्या होगी, इसमें हम क्या जोड़ देंगे, अपना दो को जोड़ देंगे, ठीक है। इससे अगली कौन सी होगी, इसमें फिर दो को जोड़ देंगे। इससे अगली कौन सी होगी, इसमें हम फिर दो को जोड़ देंगे। तो इस प्रकार से ये सम संख्याएँ हैं। अब देखिए इसमें कुल पद कितने हैं, इसमें कुल पद है आपके, पदों की संख्या कितनी है, चार, एक दो तीन चार। अब हमें यह पता नहीं है कि पहला पद कौन सा है, यानी ए हमें ज्ञात करना है। और औसत कितना है, सत्ताईस है, तो योग क्या आ जाएगा दोस्तों, योग बराबर क्या होता है, औसत गुणा कुल पदों की संख्या। पदों की संख्या कितनी है, चार, तो सत्ताईस गुणा चार कितना हो गया, सात चौक अट्ठाईस, दो के लिए चला गया, आठ दो दस, एक सौ आठ। यानी जो चार क्रमागत सम संख्याएँ हैं उनका योग हमें यहाँ पर दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, ए का वैल्यू आ जाएगा। और जैसे ए का वैल्यू आएगा तो ए का वैल्यू हम यहाँ पर रख देंगे, यहाँ ए का वैल्यू रखते ही हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों, सबसे बड़ी संख्या आ जाएगी। तो देखते हैं, इनका योग कर देते हैं, तो हमारा ए ए कितनी बार आ रहा है दोस्तों, आपका चार बार आ रहा है। ये कितना हो गया, दस दो बारह हो गया, और बराबर कितना है योग, यहाँ से हमने कैलकुलेट किया तो एक सौ आठ है, तो चार ए बराबर कितना आ गया, एक सौ आठ माइनस बारह, यानी छः नौ नाइन्टी सिक्स आ गया। ए बराबर कितना आ गया, नाइन्टी सिक्स बाई फोर, यानी दो चार चौबीस आ गया। ए बराबर चौबीस है तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, सबसे बड़ी संख्या ये है ए प्लस सिक्स, यानी चौबीस प्लस छः कितना आ गया, तीस आ गया। तो इस प्रकार से हमने अपना सबसे बड़ी संख्या ज्ञात किया, जिसका वैल्यू कितना निकल गया इस question में आपका तीस आ गया। अब देखिए इसको हमने एपी से कैसे सोल्व किया। देखिए दोस्तों आपका एपी कुछ इस फॉर्म की होती है, जिसमें सम संख्याओं के यदि हम एपी की बात करें तो वो कैसे बनेगी, A A plus D, A plus two D, A plus three D, ऐसे बनेंगे एपी, ठीक है। सम संख्याओं के लिए डी का मान कितना रहता है, हमेशा ध्यान रखिए दो रहता है। तो यहाँ दो आ गया, यहाँ दो गुणा दो चार आ गया, यहाँ तीन गुणा दो छः आ गया। तो इस प्रकार से हमने इसको as a A P treat करके सोल्व किया है। ओके, समझ गए होंगे आप। अभी भी नहीं समझे तो आपको mathematics में अच्छे खासे प्रैक्टिस की ज़रूरत है।